हेलो फ्रेंड्स, देखो आज हम ये वाला डिज़ाइन बनाना सीखेंगे जो कि बहुत ही इजी है। केवल एट रो में ये डिज़ाइन बनता है, यानी कि आठ सिलाई में बनने वाला ये खूबसूरत सा KNITTING PATTERN है। इस डिज़ाइन को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे बना सकते हो। डिज़ाइन को बनाने के लिए फंदे हमने सेवन के मल्टीपल पे लेने हैं, यानी कि सात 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 करके लेने हैं और लास्ट में छः फंदे हमने एक्स्ट्रा डालने हैं। ये इसकी बैक साइड है और ये इसका फ्रंट साइड है। तो चलो बनाते हैं इसे। यहाँ पे मैंने लिए हैं सत्ताईस फंदे, सात सात फंदे मैंने इस पे तीन बार लिए हैं, प्लस मैंने छः फंदे और इसमें ऐड करे हैं, तो इस तरह से टोटल ये सत्ताईस फंदे हैं। ठीक है, पहली सिलाई हम सीधी तरफ से लगाएंगे, पहली और दूसरी सिलाई जो मैं दो सिलाइयाँ आपको बना के बताऊंगी वही हमने टोटल आठ सिलाइयाँ वैसे ही वैसे बुननी है। सीधी तरफ से देखिए कैसे बनाएंगे। पहली सिलाई सीधी तरफ से स्टार्ट करेंगे, पहला फंदा स्टिच है, इसे सीधा उतारेंगे, धागा अपनी तरफ कर देंगे। इसके बाद हमने पांच फंदे उल्टे बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। एक फंदा सीधा बनाने के बाद धागा अपनी तरफ कर देंगे। अब छह फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब देखिए एक सीधा और छह उल्टे, इसी इन्हीं सात फंदों को हमने पूरी सिलाई पे रिपीट करना है। एक सीधा छह उल्टा, एक सीधा छह उल्टा। तो देखिए एक सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। लास्ट में हमारे पांच फंदे उल्टे आते हैं। जैसे हमारा यहाँ पे पांच फंदे उल्टे आए थे, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे उल्टे आए थे, वैसे इस साइड भी पांच फंदे उल्टे आएंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। एस स्टिच को हम बनाएंगे सीधा। तो देखिए पहली सिलाई हम सीधी तरफ से इस तरह से लगाएंगे। अब दूसरी सिलाई आएंगे उल्टी तरफ की। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, इसके बाद यहाँ पे चार फंदे उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ करेंगे। देखिए इसी को ही हमने रिपीट करना है, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, फिर चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा पीछे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा, फिर चार फंदे उल्टे।
एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, सीधा, उल्टा और सीधा। इसके बाद चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। एस स्टिच को भी हम उल्टा ही बनाएँगे। तो इस तरह से देखिए जो ये मैंने दो सिलाइयाँ बनाई है ना, जो सीधी तरफ से है और जो उल्टी तरफ से, दो सिलाइयाँ बना के बताई है। इन्हीं दो सिलाइयों को हमने देखिए एक, दो, तीन, यानी टोटल छह सिलाइयाँ हमने ऐसी ही लगानी है जैसे यहाँ पे लगाई है। ठीक है, मैं आपको टोटल छह सिलाइयाँ बनाने के बाद आपको दिखाऊंगी। उसके बाद हमने क्या करना है, सातवीं और आठवीं सिलाई पे हमने ये वाला डिज़ाइन बनाना है, ये वाला सातवीं और आठवीं। तो चलो बना के बताती हूँ। तो ये देखिए टोटल मैंने यहाँ पे छह सिलाइयाँ लगा दी हैं। जब तीन लाइन हमारी देखिए उल्टी की इस तरह से आएगी, एक, दो, तीन, तब ये टोटल छह सिलाइयाँ हो जाएंगी। छह सिलाइयाँ हमने बिल्कुल फर्स्ट रो और सेकंड रो को ही हमने रिपीट करते हुए जाना है, सीधी तरफ से और उल्टी तरफ से जैसे बताया है उसी को ही। अब देखिए सातवीं सिलाई पे हमने करना क्या है। पहला फंदा सीधा उतारेंगे, इसके बाद यहाँ पे पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। जो ये सीधा वाला फंदा है, अब जो ये सीधा वाला फंदा है, इस फंदे के यहाँ पे फंदे पे सिलाई नहीं डालनी है, फंदे के पीछे हमने यहाँ पे यहाँ पे सिलाई डालनी है। एक लूप बनाएंगे, एक बार सिलाई पे धागा घुमाएंगे, फिर से एक और लूप बनाएंगे, यानी कि तीन फंदे हमने यहाँ पे बनाने हैं। इसके बाद इस फंदे को भी हमने बैक लूप से इस तरह से बुन देना है। एक फंदे पे यहाँ पे हमारे चार फंदे हो जाते हैं, एक, दो, तीन, चार। ठीक है, इसके बाद छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। फिर से जो इससे जो ये सीधा फंदा है इसके यहाँ पे हम सिलाई डालेंगे, फंदे पे सिलाई नहीं डालना है, यहाँ पे हम सिलाई डालेंगे और यहाँ से तीन फंदे बनाएंगे। एक फंदा ये, दूसरा फंदा ये, सिलाई पे धागा घुमा के फिर तीसरा फंदा वापस यहीं से बनाएंगे। और अब इसके बाद इस फंदे को भी बैक लूप से बुन देंगे। टोटल ये चार फंदे हो जाएंगे एक फंदे पे। ठीक है, फिर से छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। देखिए इस सीधे फंदे के यहाँ पे सीधे फंदे के पीछे हमने यहाँ पे सिलाई डालनी है और तीन फंदे यहाँ पे ड्रॉ करने हैं। एक, दो और तीन। चौथा फंदा हम इसी फंदे पे सिलाई डाल के बैक लूप से इस तरह से बनाएँगे। ठीक है? इसके बाद लास्ट में जितने भी ये फंदे बचे हैं, पाँच फंदे, इन पाँचों को सीधा बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और एस स्टिच भी सीधा, छः। तो देखिए सेवेंथ रो हमने यहाँ पे इस तरह से बनानी है, ठीक है? जो सीधा फंदा है, उस पर हमने चार फंदे बनाने हैं। सीधे फंदे पे चार फंदे बनाने हैं, बाकी सारे फंदे सीधे सीधे बनाएँगे। आठवीं सिलाई देखिए उल्टी तरफ़ से, उल्टी तरफ़ से आएगी एट्थ रो। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, इसके बाद पाँच फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब इन पाँच फंदों के बाद जो हमने एक फंदे पे चार फंदे बनाए हैं, इन चारों फंदों पे सिलाई डालेंगे और इसे उल्टा बुनेंगे इस तरह से। सॉरी, यहाँ पे जो ये सीधा फंदा है इसे हमने यहाँ से सीधा बनाना है ऐसे। इसके बाद धागा आगे करना है और चार फंदों पे सिलाई डालनी है। जो हमने एक फंदे पे चार फंदे बनाए हैं इसे उल्टा बुनना है ऐसे। फिर धागा पीछे करके इस सीधे वाले फंदे को हमने सीधा बनाना है। धागा अपनी तरफ करके चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और चार। धागा पीछे एक सीधा, धागा अपनी तरफ। अब देखिए जो ये चार फंदे हैं, एक, दो, तीन और चार, चार फंदे हैं। जो एक फंदे पे हमने चार फंदे बनाए थे इन पे सिलाई डालेंगे और चार का एक यहाँ पे करेंगे ऐसे। फिर धागा पीछे करके एक फंदा सीधा बनाएँगे। फिर धागा अपनी तरफ करके चार फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार। धागा पीछे एक फंदा सीधा। फिर से जो ये चार फंदे बने हैं, देखिए एक, दो, तीन, चार, एक फंदे पे हमने जो चार फंदे बनाए थे चारों को हमने एक साथ बुनना है, चार का एक करना है इस तरह से उल्टा बुनते हुए। धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, लास्ट में पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो इस तरह से ये आठ सिलाई यहाँ पे पूरी हो गई है। सीधी तरफ से हमारा डिज़ाइन भी यहाँ पे बन गया है। तो देखिए ये आठ सिलाई का डिज़ाइन यहाँ पे कंप्लीट होता है। फिर से हम यहाँ पे फर्स्ट रो लगाएंगे, जो हमने पहली सिलाई लगाई है ना ये वाली, इसे हम यहाँ पे लगाएंगे। तो फ्रेंड्स इन्हीं आठ सिलाइयों को हमने बार बार रिपीट करते हुए जाना है। जैसे जैसे हम इसे रिपीट करते हुए जाएंगे तो ये देखिए इस तरह से आगे बढ़ता हुआ जाएगा, ये डिज़ाइन इस तरह से खूबसूरत सा दिखाई देगा।
तो इसे बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।